What is Visual C plus plus? अब इसके साथ एक सवाल और पूछा जाता है, माइक्रोसॉफ्ट Visual Studio क्या है? देखिए Visual C plus plus, आप यहां पर पहले आपको दिखाऊं मैं, आप अगर अपने प्रोग्राम में जाएंगे ना, आप अगर विंडोज यूज करते हैं तो आपके कई प्रोग्राम जब आप एकदम से नई चीज नई विंडोज डालेंगे तो कई बार कई प्रोग्राम नहीं चलते। वो कहता है रीडिस्ट्रीब्यूटेबल रीडिस्ट्रीब्यूटेबल चीज डालिए आप। अब ये ये जो रीडिस्ट्रीब्यूटेबल चीज होती है कैसे डालेंगे आप? ये basically Microsoft Visual C plus plus के अलग अलग कंटेंट है जो आपके प्रोग्राम को फैसिलिटेट करते हैं। क्लियर है? लेकिन मैं आपको Visual C plus plus बता रहा हूं। जो Microsoft Visual C plus plus है वो कंपाइलर है सी के लिए, सी प्लस प्लस के लिए, सी एक्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए। और ये किसके द्वारा है? माइक्रोसॉफ्ट द्वारा। तो जो Microsoft M S V C, Microsoft Visual C plus plus जो आप यहां भी देख रहे हैं, ये प्रोप्राइटरी है, यानी माइक्रोसॉफ्ट द्वारा ओन है। पहले इसको अलग से बनाया गया था स्टैंड अलोन, लेकिन अब ये visual studio का पार्ट बन गया है, जो आप यहां देख रहे हैं। ये visual studio है, उसका मैंने एक पिक्चर लगाया है। ये माइक्रोसॉफ्ट एम एस वी सी अब visual studio का पार्ट है और ये आपको, क्योंकि वो एक महीने के लिए फ्री भी देते हैं, वो भी मिलता है, आप खरीद भी सकते हैं। अच्छा, Microsoft Visual C plus plus क्या है? ये है आपका I D E, integrated development environment. ये होता है जिसमें आप लिख भी सकते हैं, आप इसमें कंपाइल भी कर सकते हैं, रन भी कर सकते हैं, डिबग भी कर सकते हैं, कई बार आप इसकी थोड़ी बहुत टेस्टिंग भी कर सकते हैं। तो ये इसमें विंडोज एप्लीकेशन बना सकते हैं, सी में बनाए, सी प्लस प्लस में बनाए, C L I command line जो है वो बना सकते हैं, बल्कि ऐप्स वगैरह भी बना सकते हैं। थोड़ा और बताता हूँ आपको। देखिए जो माइक्रोसॉफ्ट Visual Studio है, जैसे मैंने बताया, ये माइक्रोसॉफ्ट द्वारा आपका इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट है। इसमें कंप्यूटर प्रोग्राम के अलावा वेबसाइट भी बना सकते हैं, वेब ऐप भी बना सकते हैं, मोबाइल ऐप भी बना सकते हैं, वेब सर्विसेज भी बना सकते हैं, ये सारी चीजें बना सकते हैं।